मन में विनम्रता का भाव, जीवन की प्रत्येक अनुभूति का चिंतन, चित्त की चंचलता की संयमित साधना, जीवन के अनित्यता की समझ निब्बाण के रास्ते खोल देती है। Aaj Ki baat। Aaj Ki baat, स्वागत। आप जानते हैं कि Aaj Ki baat में हम बुद्ध वचनों के आलोक में जो मार्गदर्शन हमारे जीवन के लिए आता है उसे हम अपने पक्ष में समझने का ये प्रयास करते हैं। और इस कड़ी में आज हम आपको सुनाएंगे वो बड़ी महत्वपूर्ण बात जो पाली साहित्य में सच्च संगहो इस नाम से मिलती है। वास्तव में सच्च संगहो ये त्रिपिटक की एक पुस्तक है, लेकिन इस पुस्तक का मतितार्थ और भावार्थ आपके पास पहुंचाना ये इस वक्त Aaj Ki baat का एक छोटा सा उद्देश्य है। ये पुस्तक जो हमारे हाथ में इस वक्त है ये है सच्च संगहो का हिंदी अनुवाद, जो बौद्ध साहित्य के प्रकांड विद्वान भदंत डॉक्टर आनंद कौसल्यायन जी ने किया है। सच्च संगहो इस पुस्तक को आपके पास पहुंचाने से पहले हम आपको एक छोटी सी बात बताते हैं, जो बात स्वयं भदंत डॉक्टर आनंद कौसल्यायन जी ने इस पुस्तक के अनुवादन के संदर्भ में लिखी है। तो इस अनुवाद को हम आप तक पहुंचाते हैं। पहले भदंत डॉक्टर आनंद कौसल्यायन जी की ये बात आपको बताते हैं। आनंद कौसल्यायन जी लिखते हैं कि बुद्ध धम्म के जो सर्वाधिक प्रामाणिक ग्रंथ है वो सुत्त, विनय और अभिधम्म, ये तीन पुस्तक हैं जो भगवान बुद्ध और उनके शिष्यों ने जो तथागत के उपदेशों को संग्रहित किया है। ये सभी परंपरा से बुद्ध वचन माने जाते हैं। सुत्त पिटक में बातचीत के ढंग पर दिए गए उपदेश हैं। सुत्त पचित, सुत्त पिटक की जो तर्ज है वो बातचीत है। विनय पिटक में अधिकतम भिक्षुओं के लिए नियम है और अभिधम्म में बुद्ध दर्शन यानी तथागत जो कुछ सिखाते हैं, कहते हैं, उनका पारिभाषिक शब्दों में अर्थ आता है। तो अब देखिए कि पाली और मागधी भाषा के ये ग्रंथ अपनी अर्थकथाओं के कारण, टीकाओं के कारण इसके सहित ये लगभग तीन महाभारत के बराबर है। और बौद्ध जनश्रुति के अनुसार बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद की तीन संगीतियों में इस वांग्मय का संगायन हुआ है। ये जो जितना बौद्ध साहित्य हमारे पास आया है, ये तीन धम्म संगतियों के साथ, बौद्ध संगतियों के साथ ये इकट्ठा होकर आया है। संगीतियों का मतलब होता है भिक्षुओं का सम्मेलन। आज की भाषा में जिसको सम्मेलन कहते हैं, संगीति इसे कहा जाता है। ये तीन संगीतियों में इस वांग्मय का जो संगायन हुआ और प्रथम शताब्दी में राजा वट्ठगामिनी इनके समय में सिंहल में इसे लेखबद्ध किया गया। ये लगभग पहली शताब्दी की बात है। भिक्षुओं ने तब तक इस पूरे साहित्य को संगायन कर और संगीतियों के द्वारा इसे इकट्ठा संजोए रखा। विद्वानों ने त्रिपिटक की जो भाषा और महाराजा अशोक के शिलालेखों की भाषा, इस पर तुलनात्मक विचार किया है। बहुत सारे लोग जो भाषा का संशोधन करते हैं, शिलालेखों का संशोधन करते हैं, लिपियों का संशोधन करते हैं, उन लोगों में जो ये संशोधन के बाद वो जिस नतीजे पर पहुँचे हैं, देखिए कि विद्वानों ने त्रिपिटक की भाषा और महाराजा अशोक के शिलालेखों की भाषा, इस पर जो तुलनात्मक विचार किया, उनमें से कुछ का कहना यह है कि अशोक के शिलालेखों की मागधी में प्रथमा विभक्ति में ए आता है, ए, और त्रिपिटक की पाली में ये प्राय ओ हो जाता है। फिर अशोक के शिलालेखों में र की जगह ल आता है। इसी प्रकार अशोक के शिलालेखों में श का प्रयोग भी, जबकि त्रिपिटक की पाली में केवल स ही है। सम्राट अशोका के शिलालेखों में वो श मिलता है और पाली में वो स हो जाता है। स के सिवाय दूस, दूस, स के सिवाय दूसरा शब्द नहीं मिलता है। इन कुछ बातों को लेकर कोई कोई विद्वान कहते हैं कि मागधी भाषा कुछ और है और पाली भाषा कुछ और है, तो दोनों में ये इतना मतभेद मिलता है। इस प्रकार उनकी दृष्टि में त्रिपिटक का बुद्ध वचन होना संदिग्ध है। कुछ लोगों का ये मानना है कि त्रिपिटक में जो है उसको बुद्ध वचन नहीं माना जाए, लेकिन यदि वे इस बात पर विचार करें कि एक दो अक्षरों के प्रयोग का भेद तो पाली के सिंहल में जाकर लिखे जाने से और वहां सिंहलियों की भाषा से प्रभावित हो जाने के कारण भी हो सकता है।
ये भी संभावना है। हम यहाँ भी देखते हैं कि बोली और भाषा 10-10 मील पर 20-20 मील के अंतराल के बाद उसका स्वरूप, उसका स्वरूप बदल जाता है। तो यहाँ ये मानना कि भाई पाली में और अशोका के शिलालेखों में एक दो शब्द का अंतर मिलना, वर्णाक्षर वर्णाक्षर का अंतर मिलना, इसे अगर भेद मान लिया जाए या फिर इसको संदिग्ध माना जाए तो फिर काम कैसे चलेगा। तो सिंहल में जब गया तो सिंहली में इस भाषा पर जो चीज़ें लिखी गई तो उन चीज़ों में भी बुद्ध वचन स्पष्ट रूप से कैसे आया होगा फिर, तो ये सवाल खड़ा हो जाता है। अशोक के पूर्वीय शिलालेखों में तथा पाली में तो कोई भेद नहीं है। अशोक के जो पहले शिलालेख है उनमें और पाली में कोई भेद नहीं है, तो उन्हें पाली को पाली को बुद्ध वचन मानने में उतनी आपत्ति नहीं होनी चाहिए, ये भदंत डॉक्टर आनंद कौसल्यायन जी कहते हैं। फिर वे कहते हैं कि हमारा कहना तो केवल इतना है कि जो भाषाएं इस समय उपलब्ध है उनमें पाली त्रिपिटक की भाषा से बढ़कर हमें बुद्ध के समीप ले जाने वाली दूसरी भाषा नहीं जान पड़ती है। अगर बुद्ध वचनों के समीप जाना है तो पाली से बेहतर कोई दूसरी भाषा नहीं समझ में आती है। तो ये क्यों न माना जाए कि भाई पाली में जो बुद्ध वचन है वो बुद्ध वचन ही है। जो ज्ञान त्रिपिटक में उपलब्ध है उस ज्ञान से बढ़कर हमें बुद्ध ज्ञान के समीप ले जाने वाला दूसरा ज्ञान नहीं है। ये बौद्ध साहित्य के विद्वानों का ये कहना है कि त्रिपिटक के सिवाय कोई दूसरा ऐसा साहित्य नहीं है कि जो बुद्ध के समीप ले जाए, बुद्ध ज्ञान के समीप ले जाए। अब जहां तक बुद्ध के व्यक्तित्व का संबंध है उसका सबसे बड़ा परिचायक त्रिपिटक ही है। अगर बुद्ध का वर्णन कहीं मिलता है तो वो त्रिपिटक में ही मिलता है। अब प्रश्न हो सकता है कि भाई त्रिपिटक तो बुद्ध के 500 वर्ष बाद लिपिबद्ध हुआ, तो इतने अरसे में कुछ मिलावट की काफी संभावना है, हो सकता है, लेकिन त्रिपिटक पर किसी दूसरे साहित्य को तरजीह दे। चलो भाई ये मान लिया जाए कि त्रिपिटक की रचना ये तथागत बुद्ध के 500 साल बाद हुई, उसको लिपिबद्ध किया गया, तो क्या इतने समय में, इतने अंतराल में क्या उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता, कोई बदलाव नहीं हो सकता? चलिए मान लिया जाए। अगर ये मान लिया जाए तो ये भी तो बताते चलें कि यदि त्रिपिटक को बुद्ध वचन न माना जाए तो फिर इसकी जगह वो कौन सा ग्रंथ है जिसको तरजीह दी जाए।
तो इसका कोई जवाब नहीं है। यदि ये मान भी लिया जाए कि बुद्ध की अपनी शिक्षाओं के साथ-साथ कहीं त्रिपिटक में कुछ ऐसी शिक्षाएं भी दृष्टिगोचर होती है जिनकी संगति बुद्ध की शिक्षाओं के साथ नहीं मिलाई जा सकती, तो भी हम बुद्ध की शिक्षाओं के लिए त्रिपिटक को छोड़कर और किस दूसरे साहित्य की शरण लें? यदि बुद्ध ज्ञान और बुद्ध साहित्य और बुद्ध वचन को देखना समझना है तो फिर वो कौन सा साहित्य है जिसकी शरण लेनी चाहिए, जिसके समीप जाना चाहिए कि जो बुद्ध वचन को हमें दिखाएं, सिखाएं, समझाएं। तो भाषा और भाव की दृष्टि से पाली वांग्मय हमें बुद्ध के समीपतम ले जाता है। जि, जितना समीप हमें ये ले जाता है उतना समीप कोई दूसरा साहित्य नहीं ले जाता। जितना समीप पाली वांग्मय हमें बुद्ध के समीप ले जाता है, हमें बुद्ध के जितना समीप पाली वांग्मय लेकर जाता है उतना समीप हमें कोई नहीं लेकर जाता। ऐसा कोई विकल्प ही नहीं है। तो फिर उतना समीप कोई दूसरा साहित्य नहीं ले जाता, और जहां ये नहीं ले जाता वहां किसी दूसरे साहित्य की गति नहीं। इतना विशाल, इतना समृद्ध ये साहित्य, जहां पर कोई दूसरा जाता भी नहीं, वहां पर भी दूसरा साहित्य जहां कहीं नहीं पहुंचता वहां पर भी पाली वांग्मय हमें मार्गदर्शन के लिए खड़ा ही हो जाता है। तब बुद्ध वचन समझने के लिए क्यों पाली साहित्य का, पाली वांग्मय का आधार न लिया जाए? भदंत डॉक्टर आनंद कौसल्यायन जी ये सवाल अपने सच्च संग हो इस ग्रंथ की भूमिका में लिखते हैं। आज की बात में यहाँ रुकते हैं, लेकिन इस बात को आगे बढ़ाएंगे इस वादे के साथ कि कल जब पुनः हम आपसे मुखातिब होंगे तो इस बात को आगे लेकर चलेंगे। सच्च संग हो। आज की बात में यहाँ रुकते हैं।
आज की बात।